स्वागत है आप सबका इंडियन फिल्म हिस्ट्री एंड न्यूस चैनल पर फिल्म आदी पुरुष का ट्रेलर रिलीज हो गया है रिलीज होते ही फिल्म के ट्रेलर को दर्शकों का काफी प्यार मिल रहा है लेकिन आदी पुरुष का ट्रेलर देखने के बाद जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है रावन इस फिल्म में रावन का रोल बॉलिवुड अबीनेता सैफ अली खान कर रहे हैं फिल्म आदी पूरुष देखने के बाद उनकी सबसे ज़्यादा तारीफ की जा रही है लेकिन क्या आप जानते हैं सैफ अली खान से पहले भी कई कलाकार परदे पर रावर बनकर काफी सुर्कियां बटोर चुके हैं जी हाँ आज हम आपको उनी कलाकारों से रूबरू करवाते हैं अखिलेश मिश्रा दो हजार आठ में रामनन सागर के बेटे आनन सागर ने भी रामायन बनाई और इसे परदे पर उतारा शो में गुर्मी चौदरी और देविना मुखर जी राम और सीता के किरदार में थे अभीनेता अखिलेश मिश्रा इस शो में रामट के किरदार में नजर आई थे बड़ी बड़ी आँखे और भारी भरकम आवाज में जब अखिलेश डायलोक्स बोलते तो लोग सच में सिहर जाते अखिलेश को आज भी उस किरदार के लिए जाना जाता है प्रेमनात साल 1976 में रिलीज हुई फिल्म जय बजरंग बली में प्रेमनात ने रामट की भूमी का निभाई थी इस फिल्म में दारा सिंग हनुमान के किरदार में थे जो उनके सबसे बहतेरीन किरदारों में शामिल है इस फिल्म में रावण बने प्रेमनाद को भी काफी पसंद किया गया आर्य बबबर राज बबबर के बेटे आर्य बबबर ने बड़े परदे के बाद छोटे परदे पर भी एंट्री की और टीवी सीरियल संकट मूचन महाबली हनुमान में रावण का किरदार निभाया हालकि आर्य इस रोल के लिए वो तारीफ नहीं बटोर सके जो उनसे पहले के कलाकारों को मिली थी कार्तिक जैराम एकतर कपूर के सीरियल सिया के राम में रावण का किरदार एक्टर कार्तिक जैराम ने निभाया कार्तिक कंणड एक्टर है कार्तिक को कंणड बिग बॉस में भी देखा जा चुका है साथ ही उन्होंने कई फिल्मे भी की हैं अर्विन त्रिवेदी रामनन सागर ने रामायन को जब परदे पर दिखाया तो दर्शक हाथ चोड़कर टीवी के सामने बैठे रहते थे इस एतिहासिक सीरियल में अर्विन त्रिवेदी रावर्ड की भूमिका में नजर आए इस किरदार को अर्विन ने जिस शिद्दत के साथ परदे पर उतारा वो काबीले तारीफ है दर्शक अर्विन के चहरे के अलावा रामवर्ड के किरदार की कल्पना भी नहीं कर सकते थे अब ये उपलब्ध है Android और iOS में